हेलो दोस्तों, welcome to electronic study. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आपके UPTET 2018 के क्वेश्चन पेपर के बारे में। 2019 के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। जैसा कि मैं हमेशा से बताता आया हूँ इसके पहले भी कि प्रीवियस ईयर के पेपर्स को आप सबसे पहले लगाएं, एंड आफ्टर that आप जो आपके जो अगर प्रैक्टिस सेट आपके पास में है तो उन्हें भी आप ज़रूर करें। उसी के क्रम में सीडीपी आपका, आपके ईवीएस, उन सभी के बारे में ऑलरेडी बात हो चुकी है। यहाँ पर हिंदी को लेकर के हम बात कर रहे हैं। आप लोगों को मैं बता दूं आपकी स्पेशल क्लास के बारे में, अन अकेडमी पर आज साढ़े आठ बजे आपकी क्लास होगी, ठीक है, और दस बजे भी आपकी क्लास होगी। फ्री वाली क्लासेस हैं। टेली जो ग्राम लिंक है वहाँ पर, चैनल है वहाँ पर मैं लिंक भेज दिया हूँ। चलिए बात कर लेते हैं। यहाँ पर दिए गए गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प छांटिए। ध्यान दीजिएगा, हम पढ़ते हैं यहाँ पर सवाल को लिखा हुआ है संप्रेषण कला क्या नहीं है। आपको ऐसे पैसेज मिलेगा और एक चीज़ का विशेष ख्याल रखिएगा, आपके CTET में लगभग चार पांच सवाल होते थे एक पैसेज पर, लेकिन यहाँ पर दो सवाल ही पूछा जाता है। लिखा है इसमें अलंकरण, आत्मविश्वास से प्रभावशाली भाषा लिखा है और विचारों और भावनाओं को अभिव्यक्त करना, ये ऑप्शंस में इन्होंने दिया हुआ है। जब आप संप्रेषण की बात करते हो, इसमें लिखा है कि जिस संप्रेषण का कला का विकास किया विश्व धर्म सम्मेलनों में लाखों अमेरिका निवासियों को चकित और मोहित कर दिया था, वो संप्रेषण कला ही थी। और ऐसे में इन्होंने ये कहा है कि इसमें से कला कौन सी नहीं है। आपको मैं बता दूं, आत्मविश्वास की जब आप बात करते हो, कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है जब आप कम्युनिकेशन करते हो। प्रभावशाली भाषा का भी होना ज़रूरी है, क्योंकि कम्युनिकेशन के लिए लैंग्वेज का होना तो हो ज़रूरी होता ही होता है। विचार भावनाओं की अभिव्यक्ति भी, या फिर आप उसे रिप्रेजेंट कर सके किसी दूसरे के सामने, यही तो आपका कम्युनिकेशन है। लेकिन अलंकरण, सजाना संवारना, ऐसी जर, ये ज़रूरी नहीं है। हो सकता है लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। तो अलंकरण जो है वो इसमें अलग निकल करके आएगा। आंसर आपका ए होगा। कुछ बातें इसमें लिखी हुई हैं। अब गद्यांश की प्रथम से द्वितीय पंक्ति में स्पष्टता आप पढ़ पा रहे होगे यहाँ पे जो इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं एक और सवाल की तरफ। संप्रेषण कला का विकास किससे होता है? अभ्यास है, भाषण है, अनायास या फिर विषय की अच्छी पकड़ से। देखिए, जब जब आप बात करते हो कि कम्युनिकेशन स्किल का डेवलपमेंट होगा कैसे, आप जितना ज़्यादा कम्युनिकेट करेंगे किसी के साथ में, उतनी ही अच्छी तरीके से आपकी लैंग्वेज होगी और आप अच्छी तरीके से बोलचाल कर भी पाएंगे। तो ऐसे में एक्सरसाइजेज, अभ्यास करना सबसे मुख्य होता है। यहाँ पर ए लिखा हुआ है, बाकी आप एक्सप्लेनेशन थोड़ा देख पा रहे होंगे। एक और सवाल, निम्न में से संयुक्त व्यंजन कौन सा नहीं है? आप जानते हो क्ष, त्र, ज्ञ और श्रा, ये आपके चार संयुक्त अक्षर होते हैं या ये संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। इसमें ये आपका जो या है वो इसमें शामिल नहीं है, पहला ऑप्शन।
या र लावा, ये आपके अंतस्थ व्यंजनों में आते हैं। अंतःस्थ, जी हाँ, स्थ, अंतःस्थ मतलब अंदर, स्थ मतलब स्थान, जिनके उच्चारण का स्थान अंदर हुआ, ऐसे में मुख के अंदर, जैसे या रा लावा करके आप बोलते हो, वो अंतस्थ व्यंजन आपके कहलाते हैं। ये आपका यहाँ से अलग निकल करके आएगा। एक और सवाल, अच्छा इन्होंने जो ये लिखा है कि शा कैसे बना है, का के नीचे हलंत है प्लस शा, पेट चिरवा वाला शा, या आप जो भी बोले इसको खटकोण षटकोण वाला, त्रा कैसे बना है, जा कैसे बना है, इन सबको आप बहुत अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। आपका पूछ लेता है कि शा का जो विच्छेदन है वो कैसे होगा, तो का प्लस कहीं नीचे से शा के नीचे हलंत प्लस आ ऐसे भी लिखा हुआ होता है, वो भी आपका करेक्ट होगा। एक और सवाल की तरफ चलते हैं। मृत्युंजय पद में इन्होंने पूछा है समास कौन सा होगा। मृत्युंजय पद में समास, समास आपके दो दो बार मैंने आपके डीएलएड में पढ़ाया हुआ है, अन अकेडमी पर मिल जाएगा आपको, यहीं पर आप चैनल पर सर्च करोगे वो चीज़ मिल जाएगी, ठीक है। तो समास एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर बहुव्रीहि समास है लिखा है आपका। देखिए होता ये है, जब भी आप अर्थात करके बोलते हो ना, जहाँ पर ये शब्द आता है अर्थात, वहाँ पर बहुव्रीहि समास होता है। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि इसका अगर मैं विग्रह करूँ, जो मृत्युंजय लिखा है कि मृत्यु को जीत लिया हो जिसने, अर्थात भगवान शंकर, ठीक है। तो आपका आंसर जो है वो यहाँ से सी आएगा। एक और सवाल, अलंकार में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? अल लिखा है, अल एक हलंत के साथ में एक अलन करके है और एक अलम लिखा हुआ है। जब भी आप अलंकार की बात करते हो तो अलम धनकार करके आप बोलोगे, क्या बोलोगे आप? अलम धनकार। और यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि ऐसे में आपका आंसर जो है वो डी आएगा। आगे बढ़ते हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, फटाफट करते जाइए। यहाँ पर यह पुस्तक किसकी है, इसमें रेखांकित शब्द का परिचय दीजिए कि यह जो है वो है क्या। सर्वनामिक विशेषण करके लिखा है, सर्वनाम एक वचन स्त्रीलिंग है आपका, या फिर गुणवाचक विशेषण है, या फिर संबोधन अव्यय है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सार्वनामिक विशेषण में आता है, पुस्तक विशेष करके लिखा है, चूंकि ये पुस्तक की बात कर रहे हो आप, इसलिए पुस्तक विशेष बोला है इन्होंने। और यह पुस्तक किसकी है, तो एक वचन स्त्रीलिंग में पुस्तक, चूंकि इन्होंने क्या बोला है किसकी, अगर यहाँ किसका लिखा होता तो हम आपका किसी और उस पे चले जाते हैं, मतलब और उस पे जैसे पुल्लिंग पे, लेकिन चूंकि स्त्रीलिंग है, किसकी बोला है तो स्त्रीलिंग होगा। पुस्तक, यह पुस्तक एक ही पुस्तक की बात की है तो एक वचन होगा आपका, ठीक है। और सार्वनामिक विशेषण में यह आता है, तो आंसर जो है वो आपका ए निकल के आएगा यहाँ से। बाकी थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दिया है वो आप देख पा रहे होगे। एक और सवाल, विश्लेषण शब्द का विलोम क्या होगा? एनालिसिस आप इसे बोलते हो इंग्लिश में, विश्लेषण करना, ठीक है। इसका जो आपका अपोजिट होगा वो सिंथेसिस होता है, एनालिसिस का सिंथेसिस होता है अपोजिट, यानी संश्लेषण करना। कोई चीज़ है, आपने एक इतनी बड़ी चीज़ थी उसको ऐसे ऐसे बांट भागों में बांट लिया और फिर आप स्टडी कर रहे हो। जब सिंथेसिस से संश्लेषण करते हो, इन सभी को आप लेकर के फिर इकट्ठा कर देते हो, जस्ट अपोजिट। तो यहाँ पर जो फिलहाल आएगा वो आपका बी होगा। एक और सवाल पे चलते हैं।
लिखा है जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उन्हें क्या कहते हैं? ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से दंत्य, कंठ्य, मूर्धन्य, अनुनासिक। यहाँ पर चूंकि जैसे उन्होंने लिख दिया दांतों पर जीभ लगाने से, दांत की बात कर दी तो आप दंत्य लगाइए। ता था दा धा ना कितने होते हैं आपको पता है स्पर्श व्यंजनों में जो है आपके 25, एक वर्ग में 5 वर्ड आते हैं, वर्ड, ठीक है, अक्षर जिन्हें आप कहते हो। तो दंत्य में आपके वो चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ता वर्ग के अंतर्गत ता था द ध न और इसके अलावा ल और सौ भी इसमें देखने को मिलते हैं। मुख्यतः जो आपके वर्ण है वो यही 5 है। आशा करते हैं ये चीज़ भी आपको समझ में आई होगी। एक और सवाल, ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? शा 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 करके आबा सा लिखा है, च छ ज लिखा है, या या ला। आपको मैंने बताया हुआ है इसके पहले भी, सा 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 उसमें आएंगे, यारा लवा अंतस्थ में आते हैं आपके। तो सीधा सीधा आपका आंसर जो है वो यहाँ से ए आ जाएगा। जहाँ समझाने का होगा उसे मैं ज़रूर एक्सप्लेन कर दूंगा, जिससे कि आसानी रहे आपको चीज़ों को समझने में। अच्छा, अल्प प्राण, महाप्राण, ये सारे क्या होते हैं आपके, उनको भी मैं बता चुका हूँ आपको। तो यहाँ प्राण, प्राण मतलब वायु होती है, महाप्राण अल्प प्राण, वायु ज़्यादा निकल रही होती है मुख से, कम निकल रही होती है, अकॉर्डिंगली जो है इनको डिवाइड किया गया है इसमें, ठीक है। चलिए एक और एक चीज़ देख लेते हैं यहाँ पर, अत्यधिक का विलोम क्या होगा? अत्यल्प है, अत्याधिक है, अनधिगत लिखा है और अनधीन। ध्यान दीजिएगा, अत्यधिक मतलब ज़्यादा होता है, अत्यल्प का जब आप संधि विच्छेद करोगे अतिधन अल्प निकल करके आता है, ठीक है, यानी काफ़ी कम। तो अत्यधिक का जो विलोम आएगा वो आपका क्या आएगा? अत्यल्प। एक और सवाल, ऋत का विलोम क्या होता है? अनृत होता है, वक्र लिखा है, विकीर्ण लिखा है या फिर अनायके लिखा है। तो ऋत का जो आपका विलोम होता है, ध्यान दीजिएगा, वो अनृत कहलाता है। क्या कहलाएगा? अनृत कहलाएगा। और यही लिखा हुआ है कि ऋत का ऋतु नहीं है, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा, ऋतु नहीं है, ऋत दिया हुआ है। ओके, आगे चलते हैं एक और सवाल पे। इन्होंने कहा संकल्प में, ये बिल्कुल वैसा ही जैसे अलंकार में पूछ लिया था, बिल्कुल वही है संकल्प अलंकार। तो सम वहाँ अलम लिखा था, यहाँ भाई सम हो जाएगा, बिल्कुल वैसे ही, कुछ नहीं था। आपको फ्री का एकदम समझ लीजिए, इतनी आसानी से, बस है क्या प्रैक्टिस। आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स को जितना ज़्यादा हो सके, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि वो सारे पेपर्स को आपको कराया जाए यहाँ पे, और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके उन्हें भी करवाया जाए। तो ईवीएस में जैसे पॉलिटी वाला सेक्शन है, जल्दी वीडियो आपका वो आएगा इकट्ठे, मैं आपको बता दूंगा उसमें। बस यहाँ पर डेली क्लासेस आती हैं आपकी, शाम को 7 बजे मैंने रखा है, लेकिन कभी-कभी इधर-उधर थोड़ा टाइम हो जाता है, तो आप पढ़ते रहिए कम से कम। लिंक्स भेज दिया करता हूँ मैं पहले ही। बाकी आप पीडीएफ फाइल्स भी प्राप्त कर सकते हैं, Electronic Study है जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है वहाँ से।
ठीक है, वहाँ पर आपको पीडीएफ फाइल्स भी मिल जाएंगी इस UPTET की तैयारी के लिए। एक और आम, सवाल की तरफ से इसमें लिखा हुआ है कि मुझसे खड़ा भी हुआ नहीं जाता। इस वाक्य में वाच्य क्या होगा? भाववाच्य है, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और अन्य। मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जाता, मतलब कहने का ये है ये हमारे भाव में है। ऐसा होता कि मैं खड़ा नहीं हो पाया ऐसे में, यानी कि मैंने कोशिश की थी मैं खड़ा नहीं हो पाया, चूँकि इन्होंने कहा खड़ा भी हुआ नहीं जाता, ये पहले से ही हमारे भाव में है, तो सीधा सीधा भाववाच्य निकल करके आएगा। भाव क्या होते हैं? जो फीलिंग्स होती हैं हमारी, कौन सी चीज़ होती है? ये एब्स्ट्रैक्ट चीज़ें होती हैं। हमें लगता है कि ये है लेकिन ये होता नहीं है, प्रेजेंट बट नॉट प्रेजेंट वाली कंडीशन। ओके, चलिए बाकी यहाँ एक्सप्लेनेशन आप देख पा रहे होंगे। इसमें इन्होंने लिखा हुआ है एक और सवाल की तरफ, तद्भव और उसके तत्सम का कौन सा मेल गलत है? लौंग का लवंग लिखा है, लुनाई का लवण्यता, आंत का है आंत्र और आयसु का होता है आदेश। दोस्तों जब इस सवाल के बारे में बात करेंगे तद्भव और तत्सम, यानी पहले तद्भव आएगा बाद में तत्सम शब्द आएगा, तो बी और सी यहाँ पर भाई बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा, कौन सा मेल गलत है इन्होंने पूछा है। लौंग का लवंग है आपका, आदेश आयसु करके है, लेकिन लुनाई लवणता और आंत्र करके यही देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। अच्छा, ये जिन्होंने आंसर दिया होगा, फिलहाल एक चीज़ आप लोग जान लीजिए, जो यहाँ पर मैं आंसर बता रहा हूँ कई बुक्स में बहुत गलत दिया हुआ, यहाँ जो मैं बता रहा हूँ एकदम सही है, ठीक है, सारी चीज़ें देख कर ही मैं बता रहा हूँ, और जो ये आंसर दिया है वो एकदम करेक्ट है। इनका तद्भव तत्सम का मेल गलत है। आंत का तत्सम जो है वो आंत्र होता है, अंत्र नहीं होता, और लुनाई जो है वो लमड़ेता का मेल गलत है। यहाँ पर पीएनपी ने इस प्रश्न का उत्तर अपने संशोधित उत्तर कुंजी में बी तथा सी माना है, ठीक है। चलिए एक और सवाल की तरफ चलते हैं। लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत है? संस्कृति के चार अध्याय, संस्कृति है दिनकर जी का है, रसज्ञ रंजन महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का, स्कंदगुप्त लक्ष्मी नारायण मिश्र जी का, अशोक के फूल आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। जोड़ा कौन सा गलत है? यहाँ पर स्कंदगुप्त जो है वो जयशंकर प्रसाद का नाटक है, ना कि लक्ष्मी नारायण मिश्रा जी का, और उनकी रचनाओं का युग्म जो है शेष बाकी चीज़ें हैं जो है युग्म वो एकदम आपके सही हैं। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में पंद्रह सवाल पर रुकते हैं जो आपके रेस्ट ऑफ द फिफ्टीन क्वेश्चन हैं। एक वीडियो जल्दी ही आएगा, उसमें उनके बारे में भी हम बात कर लेंगे। वीडियो को शेयर आप ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, सहपाठियों के साथ में स्पेशल क्लास में आप ज़रूर मिलिएगा। लिंक्स मैं फिर से भेज दूंगा टेलीग्राम चैनल पर। मिलते हैं आपसे जल्दी ही। Thanks for watching.